अब हम बात करें ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों की, तो सबसे पहले हम देखते हैं सूर्य। सूर्य यानी कि सूर्य से प्राप्त ऊर्जा यानी कि सौर ऊर्जा क्या है। देश के वैज्ञानिकों ने जब ये देखा कि सूर्य से प्राप्त होने वाली गर्मी को भी एक ऊर्जा के रूप में प्रयोग किया जा सकता है, तो वहाँ से एक धारणा का जन्म हुआ, एक नई प्रकार की ऊर्जा का जन्म हुआ जिसे हमने सौर ऊर्जा के नाम से जाना। और इसी महत्ता को समझते हुए भारत ने पश्चिमी जर्मनी की सहायता से लगभग 10 किलोवाट का एक विद्युत संयंत्र स्थापित किया। इसी क्रम में भारत का जो प्रथम सौर बिजली घर लद्दाख के झोंगलेश्वर नामक एक गांव में बनाया गया और यहाँ से सौर ऊर्जा से जो बिजली प्राप्त की गई उसका प्रयोग लगभग 20 बिस्तर वाले एक अस्पताल में किया गया, उसके किचन में सौर ऊर्जा का प्रयोग किया गया। साथ ही साथ हमने देखा कि इसी सौर ऊर्जा का प्रयोग देश के कई अन्य राज्यों में भी किया गया। एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि भेल कंपनी गुजरात के भावनगर में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश भवन में ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां पर सौर सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जाता रहा। अभी हम देखते हैं कि वर्तमान में बिजली की बढ़ती हुई खपत को देखते हुए और बिजली के बढ़ते हुए कीमत को देखते हुए सोलर प्लांट जो है, सौर ऊर्जा से चलाए जाने वाले जो प्लांट हैं, इनकी महत्ता बढ़ी है। लोग उनके प्रति आकर्षित हुए हैं, चाहे वो उद्योग के क्षेत्र में हो या घरेलू उपयोग के क्षेत्र में हो। सोलर प्लांट ने बिजली की जो कमी है, वास्तव में जिस प्रकार से हम विद्युत प्राप्त करते हैं और उसकी कमी को रिप्लेस करते हुए, उसकी कमी को दूर करते हुए सोलर प्लांट के द्वारा लोगों ने बिजली लेना शुरू किया है और उससे न केवल वो अपने उद्योग धंधे, छोटे मोटे उद्योगों को संचालित करते हैं, बल्कि घरेलू उपयोग के लिए भी सोलर ऊर्जा का पर्याप्त मात्रा में अब प्रयोग होने लगा है। ऊर्जा के ऐसे ही गैर परंपरागत स्रोतों की बात करें तो दूसरा नाम आता है वायु ऊर्जा का।
आपने प्राथमिक कक्षाओं में या माध्यमिक कक्षाओं में पढ़ा होगा पवन चक्की के बारे में। अधिकतर जब हम विज्ञान प्रदर्शनी के लिए कुछ बनाने की सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में पवन चक्की बनाने की बात आती है। प्राइमरी कक्षाओं में या मिडिल कक्षाओं में हम पवन चक्की बनाते थे या अपने दोस्तों के बनाए हुए मॉडल्स को देखते थे। तो वास्तव में वायु ऊर्जा यानी कि वायु को ऊर्जा के रूप में यूज़ करने का एक जो माध्यम है यही वायु ऊर्जा कहलाता है। भारत में इसके उपयोग की बात करें तो बहुत कम इसका उपयोग किया जाता है। नीदरलैंड जैसे देशों में इसका उपयोग बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है। वास्तव में इसके उपयोग के पर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि निकट भविष्य में काफ़ी संभावनाएं बन रही हैं कि हम वायु ऊर्जा का प्रयोग कई अन्य अपने क्रियाओं को पूर्ण करने में कई अन्य स्थानों पर हम उसको उपयोग कर पाएंगे। एक दृष्टि डाली जाए इनके उत्पादन पे तो यहाँ हम देखते हैं कि एक अनुमान के अनुसार इस शक्ति का जो भंडारण है वो हमारे देश में लगभग पैंतालीस हज़ार मेगावाट है। लेकिन इसके उपयोग की अगर हम बात करें तो इस पूरे उत्पादन में से केवल लगभग 1340 मेगावाट का उपयोग ही हम कर पा रहे हैं। इसी तरह हम देखते हैं कि 215 स्थान ऐसे हैं जहां पर वायु ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है, वायु ऊर्जा से संबंधित जो प्लांट है वो लगाए गए हैं। और साथ में इस शक्ति का अगर इस शक्ति के प्रयोग की अगर हम बात करें स्थान की तो भारत का जो स्थान है वायु ऊर्जा के प्रयोग में वो विश्व में पांचवा स्थान है। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में जो सबसे महत्वपूर्ण और नवीन ऊर्जा का एक माध्यम है वो है परमाणु ऊर्जा। परमाणु ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अब तक जो हमने या तो सूर्य के माध्यम से, वायु ऊर्जा के माध्यम से, विद्युत के माध्यम से, कई अन्य परंपरागत जो ईंधन है उनके माध्यम से हमने ऊर्जा प्राप्त करने का प्रयास किया। लेकिन परमाणु ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो अपने आप में एक बहुत नया ये स्रोत है, नया एक माध्यम है ऊर्जा प्राप्त करने का। इसके बारे में सबसे महत्वपूर्ण अगर हम बात करें तो वो ये है कि बहुत थोड़े से ईंधन से बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा हम प्राप्त कर सकते हैं।
हालांकि ऐसे करने में बहुत सावधानी रखनी होती है, अन्यथा किसी प्रकार की दुर्घटना होने की भी संभावना रहती है। तो जितना ज़्यादा व्यापक इसका उपयोग है, जितना व्यापक इसका स्रोत है, हालांकि इससे लाभ अन्य जो ऊर्जा के स्रोत है उनसे कहीं ज़्यादा प्राप्त होता है, लेकिन अपने आप में इसको एक नियंत्रित तरीके से उपयोग करने की ज़रूरत है और बहुत सावधानी से इसके उपयोग की ज़रूरत है। दूसरी बात, अगर हम परमाणु ऊर्जा के बारे में करें तो हम देखते हैं कि इसका जो आविष्कार है उसका श्रेय जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को, और उनके ही प्रयास से सन 1945 में टाटा आधारभूत अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई और फिर इसके साथ-साथ 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किया गया। बात करें अगर भारत में कहाँ-कहाँ पर परमाणु ऊर्जा से संबंधित अनुसंधान केंद्र स्थापित है, तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि तारापुर परमाणु केंद्र स्थापित है, दूसरा है राजस्थान में और तीसरा है चेन्नई परमाणु केंद्र। इसी प्रकार चौथा परमाणु केंद्र नरोरा में है, नरोरा परमाणु केंद्र, और उसके बाद गुजरात में क्रॉकपर गुजरात परमाणु केंद्र स्थापित है। बात करें अगर हम इसके उत्पादन की, तो यहाँ हम देखते हैं कि एक अनुमान के अनुसार भारत में वर्तमान में लगभग 1600 मेगावाट परमाणु ऊर्जा का उत्पादन हो पाता है। और साथ ही साथ परमाणु ऊर्जा को विकसित करने के लिए और अधिक इसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा लगभग 15 वर्षीय कार्यक्रम का भी गठन किया गया। लगातार परमाणु ऊर्जा की उपयोगिता और महत्ता को समझा गया और इसके क्षेत्र में विकास के लिए व्यापक प्रयास किए गए हैं। इन्हीं गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में जो एक महत्वपूर्ण और बहुत साधारण सा लगने वाला ऊर्जा का एक स्रोत है, जिसे हम कहते हैं शहरी अपशिष्ट से जो ऊर्जा का हम उत्पादन करते हैं, वो ये एक ऐसी तकनीक है जिसमें चाहे वो घरेलू कचरा हो, चाहे उद्योगों से निकलने वाला कचरा हो, इन सब का उपयोग ऊर्जा के लिए किया जाता है। बात करें अगर हम घरेलू कचरा की, तो आप सुनते होंगे कि किस प्रकार स्वच्छता अभियान को ध्यान में रखते हुए हमको अपने घर के आसपास का माहौल, आसपास का वातावरण स्वच्छ रखना है। घर में जो कचरा निकलता है उसको हमको दो भागों में बांट देना है, गीला कचरा अलग रखना है, सूखा कचरा अलग रखना है। और किस प्रकार जब वो गाड़ी आती है जिसमें हम कचरा जो हमारे घर का रहता है उसको हम कलेक्ट करते हैं और करके रखे रहते हैं और उस गाड़ी के माध्यम से फिर वो जो कचरा है वो उन स्थानों पर उस प्लांट में पहुंचाया जाता है जहां उस कचड़ों को, जहां उन कचरों को अलग-अलग करके फिर कई प्रकार के कार्यों में उनका प्रयोग किया जाता है। खाद बनाए जाते हैं, उर्वरक बनाए जाते हैं और उसके साथ-साथ कई प्रकार के ईंधन बनाने में प्रयोग में लाए जाते हैं। तो केवल घरेलू कचरा ही नहीं बल्कि उद्योगों से निकलने वाला वो कचरा जो मानव स्वास्थ्य के लिए या प्रकृति या पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं है, उसे भी इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। साथ ही जानवरों के गोबर और कुछ ऐसे कचड़े जो हानिकारक नहीं है मनुष्य के लिए, स्वास्थ्य के लिए, पर्यावरण के लिए, उन सभी कचड़ों को का प्रयोग करके फिर से उनको रिसाइकल करके उपयोगी बनाया जाता है। तो देखने से ये जो कचरा है ये हमको बहुत यूजलेस लगता है, लेकिन जब हम इस तरह के प्लांट को देखेंगे और देखेंगे कि कितनी अच्छी टेक्नोलॉजी से इनको संचालित किया जाता है और तो घर से निकलने वाला ये कचरा देखें तो कितनी साधारण सी बात लगती है, लेकिन जब हम ऐसे प्लांट को देखते हैं और देखते हैं कि कितनी अच्छी तकनीकों को यूज़ करके वो कचरा जो यूजलेस रहता है, कचरा जिसे हम कहते हैं, उसका प्रयोग ऊर्जा प्राप्ति के लिए कितने बेहतर तरीके से किया जा सकता है। ये पूरी प्रक्रिया ना तो केवल कचरे का एक सदुपयोग करती है कहा जा सकता है, बल्कि ये एक ऐसा माध्यम बनती है जिसके द्वारा शहर में या गांव में स्वच्छता अभियान को भी सफलता मिलती है। हम अपने आसपास देखते हैं कि अब जबकि स्वच्छता अभियान चाहे गांव हो या शहर हो बहुत अच्छे से चलाया जा रहा है, लोगों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता भी अब आ गई है। तो न केवल अपने आसपास की साफ सफाई हो जाती है बल्कि इन कचड़ों का ऊर्जा के लिए भी उपयोग किया जा रहा है। अब हम बात करें उन्नत चूल्हा की। अब तक हमने जिन गैर परंपरागत चूल्हों का इस्तेमाल किया, जिसके संबंध में, जिसके बारे में आप शुरू से देखते आ रहे हैं कि किस प्रकार के चूल्हे हमारे घरों में हुआ करते थे, इनकी आकृति जो थी वो कुछ ऐसी थी कि इनसे धुआं निकलना या इनमें फूंक कर, फूंक मार कर इस आग को उत्पन्न करना, ये सब बहुत सामान्य सी बातें थी। एक तरफ तो देखा जाए कि इनसे निकलने वाला जो धुआं है वो महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत हानिप्रद होता था, आंखों में इन्फेक्शन का खतरा बढ़ता जा रहा था। और दूसरी तरफ देखा जाए तो इनका आकार, इनकी बनावट कुछ इस प्रकार थी कि ये बहुत देर से गर्म होते थे और बहुत ज़्यादा ईंधन की ज़रूरत इनमें होती थी। इन्हीं परंपरागत चूल्हे की कमियों को दूर करते हुए उन्नत चूल्हे का आविष्कार किया गया। उन्नत चूल्हा जैसे कि आप देख रहे हैं इस प्रकार का चूल्हा है जो एक विशेष प्रकार के पदार्थ से इसका निर्माण किया जाता है, जिससे इसका जो ताप का समय है, गर्म होने का जो समय है वो बहुत कम होता है। बहुत कम समय में ये बहुत अच्छे से गर्म हो जाता है।
और इसमें ईंधन की जो खपत होती है वो परंपरागत चूल्हों की तुलना में लगभग 60% कम होती है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात हम ये देखें कि ये एक ऐसा चूल्हा है जिसमें अगर थोड़ी देर तक ये चूल्हा गर्म हो जाता है, अगर इसको जला देते हैं थोड़ी देर तक, तो इसमें फिर ताप की क्षमता इतनी अधिक होती है कि गीली लकड़ियों को भी जलाने की ये क्षमता रखता है। दूसरी ओर इसकी बनावट हम देखें तो कुछ इस तरह की बनावट रहती है कि नीचे इसके एक प्लेट लगी होती है जिसमें राख जो होती है वो गिरती है और जमा होती जाती है और फिर इस राख का प्रयोग घरों में हम बर्तन वगैरह धोने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि इसमें हवा के आने जाने के लिए कुछ इस प्रकार से इसकी बनावट रखी गई है कि इसमें फूंक मारकर आग लगाने, आग जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ना ही इसमें परंपरागत चूल्हों की तरह धुआं उठने की संभावना रहती है। तो कुल मिलाकर परंपरागत चूल्हों से जो हानि हो रही थी स्वास्थ्य की, ईंधन की, उस उन हानि को रोकने के लिए, नियंत्रित करने के लिए उन्नत चूल्हों का प्रयोग किया जाने लगा। इन उन्नत चूल्हों के प्रयोग की अनुमति भारत सरकार द्वारा संचालित नवीन एवं नवीनीकरण संसाधन ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा इनको अनुमति प्रदान की गई और प्रयास किया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा ये परंपरागत चूल्हों को रिप्लेस कर सके ताकि उनसे जो होने वाली हानियाँ थी उसको कम किया जा सके या नियंत्रित किया जा सके। तो आपने देखा कि ऊर्जा के बहुत सारे परंपरागत स्रोत भी हैं, गैर परंपरागत स्रोत भी हैं। कहीं ना कहीं इनसे हमको ऊर्जा प्राप्त तो होती है, यानी मुख्य उद्देश्य दोनों का यही है कि इनसे हमको ऊर्जा किसी न किसी रूप में प्राप्त करनी है, लेकिन अपने आप में इन दोनों में पर्याप्त अंतर भी है। आइए देखते हैं ऊर्जा के परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोतों में क्या अंतर है।
ऊर्जा के परंपरागत एवं गैर परंपरागत स्रोतों में अंतर। पहला, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों का प्रयोग पुराने समय से किया जा रहा है, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का प्रयोग आधुनिक समय की देन है। दूसरा, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत का उदाहरण है कोयला, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत का एक उदाहरण है सौर ऊर्जा। तीसरा, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों के ये साधन सीमित हैं, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों के साधन असीमित हैं। चौथा, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों का पुनर्नवीनीकरण नहीं किया जा सकता, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का नवीनीकरण किया जा सकता है। ऊर्जा के परंपरागत स्रोत प्रदूषण फैलाते हैं, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत प्रदूषण मुक्त साधन हैं।
ऊर्जा के परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोतों के बारे में हमने जाना, हमने इसके अंतर के बारे में जाना।
वास्तव में देखने से ऐसा लगता तो है कि बहुत आसानी से ये ऊर्जा हमको मिल जाती है, बहुत आसानी से इन सभी ऊर्जा का प्रयोग हम कर पाते हैं, लेकिन फिर भी देखा जाए तो ऊर्जा के इस स्रोतों के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती भी है। आइए उन चुनौतियों पर एक नज़र डालें। तो सबसे पहले हम इसमें नज़र डालें तो हम देखते हैं कि बिजली का अत्यधिक उपयोग कर होता है, चाहे हम किसी भी ऊर्जा के माध्यम से बिजली को प्राप्त करें, लेकिन हम देखते हैं कि हम अपने दैनिक जीवन में जितनी भी वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, जिन सुख सुविधाओं का उपयोग करते हैं, चाहे वो अपनी आरामदायकता के लिए करें, विलासिता के लिए करें, सभी में बिजली का प्रयोग होता है। हालांकि बिजली का प्रयोग किया जाना या बिजली ऊर्जा के माध्यम से प्राप्त करना और प्रयोग करना सभी दृष्टिकोण से सही तो है, लेकिन अगर उसका सदुपयोग किया जाए, यानी कि जितनी हमको ज़रूरत है सिर्फ उतना ही उसका उपयोग किया जाए, तो अक्सर हम देखते हैं कि अपने घरों में या कार्यालयों में हम बिजली बहुत वेस्ट करते हैं। कई बार हमको जितनी लाइट्स की ज़रूरत नहीं रहती उससे ज़्यादा लाइट्स हम उपयोग करते हैं, फ़ैन एसी का भी हम दुरुपयोग करते हैं। तो ये सारे ऐसे कारण बनते हैं जो बेवजह बिजली का उपयोग जहाँ पर किया जाता है और फिर एक स्थिति ऐसी आती है कि बिजली की आपूर्ति नहीं हो पाती है। दूसरी एक यहाँ पर चुनौती ये है कि परमाणु शक्ति का जो विकास है धीमी गति से होता है। हमने देखा कि परमाणु शक्ति एक ऐसी शक्ति है जिसमें थोड़े से ईंधन से बहुत सारी ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। हालांकि सुरक्षित उपयोग हमको इसका करना पड़ता है, आ, लेकिन फिर भी जिस स्पीड में इसका विकास होना चाहिए था, जिस गति में परमाणु ऊर्जा का विकास होना चाहिए था, उतना विकास अभी तक इसका नहीं हो पाया है। तीसरी इसकी चुनौती पर एक नज़र डालें तो यहाँ हम देखते हैं कि निजी क्षेत्रों की कम भूमिका है। अधिकतर जो प्लांट है ऊर्जा से रिलेटेड, जहाँ से ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती है, चाहे वो परंपरागत हो या गैर परंपरागत, सभी क्षेत्रों में सार्वजनिक क्षेत्र की जो कंपनियां हैं वो ही कार्य कर रही हैं। हालांकि अभी पिछले कुछ वर्षों को देखें तो हम देखते हैं कि प्रत्येक राज्य में, पूरे देश में बहुत सारी निजी कंपनियों ने भी ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में कदम रखा है, लेकिन फिर भी उनकी सहभागिता जितनी अपेक्षित है उससे कम है। चौथा एक यहाँ चुनौती हम देखते हैं, चौथी कि जल विद्युत जो है उसका भी असंतोषजनक उत्पादन है। बांध में जब टरबाइन चलाकर हम विद्युत ऊर्जा के उपयोग की बात करते हैं, विद्युत ऊर्जा के उत्पादन की बात करते हैं, तो ये जो टेक्निक है वो बहुत कम स्थानों पर यूज़ की जाती है। जल का जितना उपयोग हम कर सकते थे विद्युत ऊर्जा के लिए उतना उपयोग हम नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए कहा जा सकता है कि जल विद्युत के उत्पादन का की जो मात्रा है वो अभी भी असंतोषजनक बनी हुई है। वैसे ही एक चुनौती हमारे समक्ष ये भी है कि कच्चे माल की कमी है। चाहे हम बात करें कोयला की, पेट्रोलियम की या फिर ऊर्जा से संबंधित अन्य कच्चे माल की, तो इनकी अभी भी कमी बनी हुई है। देश में जो स्रोत है उनसे जितना कच्चा माल हम प्राप्त कर रहे हैं लगभग उससे कहीं ज़्यादा हमको अन्य देशों से आयात करने की ज़रूरत पड़ रही है। अब अन्य देशों में जो अशांति या असुरक्षा का माहौल होता है, उसका सीधा-सीधा प्रभाव हमारे देश पर भी पड़ता है उन देशों से, क्योंकि हम कच्चे माल का या ऊर्जा से संबंधित जो कच्चे माल है उनकी आपूर्ति करते हैं। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं कुछ ऐसी परिस्थितियां बन जाती है जिससे ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए कच्चे माल की आपूर्ति संभव नहीं हो पाती है। वैसे ही एक बड़ी चुनौती ये भी है कि विद्युत उत्पादन की अपर्याप्तता है। ज़्यादातर अगर हम देखें तो ऊर्जा का जो सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य होता है वो विद्युत उत्पादन में होता है, क्योंकि चाहे हम उत्पादन की बात करें या उद्योगों की बात करें, प्रत्येक क्षेत्र में बिजली की बहुत अधिक खपत है, सबसे ज़्यादा उपयोगिता होती है। लेकिन जिस मात्रा में आवश्यकता है हमको विद्युत की, उतनी उत्पादकता ना हो पाना भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। अब अगर हम सोचें कि इन चुनौतियों से निपटा कैसे जाए, कौन-कौन से सुझाव दिए जा सकते हैं इन चुनौतियों से निपटने के लिए, तो सबसे पहला काम तो हम ये कर सकते हैं कि उत्पादन क्षमता में हमको वृद्धि करनी होगी। हमने समस्याओं में देखा कि उत्पादन क्षमता हमारी कम है, जितनी देश को आवश्यकता है उतना उत्पादन नहीं हो पा रहा है। तो कुल मिलाकर सबसे बड़ा जो काम हमको करना है वो ये करना है कि कैसे भी करके हमको कोई भी टेक्निक लगा के कच्चे माल की आपूर्ति करके किसी भी तरीके से हमको उत्पादन क्षमता में वृद्धि करने का प्रयास करना है। दूसरा एक काम हम ये भी कर सकते हैं कि दुरुपयोग को रोकें। उत्पादन करना और उसका उपयोग करना उतना मुश्किल काम नहीं है जितना कि दुरुपयोग को रोकना है। चाहे वो घरेलू क्षेत्र में होने वाले दुरुपयोग हो और या फिर औद्योगिक क्षेत्र में होने वाले दुरुपयोग हो, इन दुरुपयोग को किसी भी तरह से हमको रोकना है, लोगों को जागरूक करना है, उनको ऊर्जा का महत्व समझाना है, कितने मुश्किल से वो हमको प्राप्त हो रहे हैं इस बारे में उनको अवगत कराना है। तीसरा जो काम हम कर सकते हैं वो ये है कि संयंत्र के पूर्ण क्षमता का उपयोग करना है। हालांकि हमारे देश में बहुत बड़े-बड़े ऊर्जा के संयंत्र स्थापित हैं, लेकिन कच्चे माल के अभाव या तकनीकों के अभाव या मानव संसाधन के अभाव के कारण उनकी क्षमता का पूर्ण उपयोग हम नहीं कर पा रहे हैं। तो किसी भी तरह से हमको कच्चे माल की आपूर्ति करके, तकनीकों का प्रयोग कर करके और मानव संसाधन का सदुपयोग करके जो उनकी क्षमता है उत्पादन की, उस पूरी की पूरी क्षमता को हमको उपयोग में लाना है, यूज़ करना है। वैसे ही एक सुझाव यहाँ ये भी दिया सकता है कि सरकार के द्वारा विदेशी निवेशों को प्रोत्साहन दिया जा सकता है। अगर हमारे देश में वो टेक्नोलॉजी नहीं है जिससे हम अपने देश के जो संयंत्र हैं उनकी पूर्ण क्षमता का उपयोग कर पाए या कच्चे माल का उपयोग कर पाए या मानवीय संसाधनों का उपयोग कर पाए, तो एक ऑप्शन ये भी है कि सरकार को प्रयास करना चाहिए कि विदेशी निवेश को प्रोत्साहन दे, विदेशों की कंपनियों को यहाँ पर लगाकर उन सभी संसाधनों का पूरे अच्छे उन सभी संसाधनों का पूर्ण रूप से दोहन कर पाएँ। वैसे ही एक सुझाव ये भी दिया जा सकता है कि ऊर्जा के सभी स्रोतों के विकास के लिए पर्याप्त प्रयास किए जाने चाहिए, चाहे वे ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हों या गैर परंपरागत स्रोत हैं हो, सभी में जो उत्पादन की मात्रा है वो कम है, तो किसी भी तरीके से किन्हीं भी विधियों का प्रयोग करके, किन्हीं भी तकनीकों का प्रयोग करके उत्पादन को बढ़ाने की ओर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। ऊर्जा के बाद अब इस अध्याय के दूसरे पहलू पर एक नजर डालें तो वो है स्वास्थ्य। आपने कई लोगों से सुना होगा, एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क होता है। कई बार हम ऐसा भी सुनते हैं कि स्वास्थ्य अगर चला गया तो सब कुछ चला गया। कई लोग कहते हैं स्वास्थ्य ही धन है, यानी स्वास्थ्य इतना महत्वपूर्ण है कि अगर हम उसको पैसे से, धन से या अन्य सुख सुविधाओं से कंपेयर करें तो पहले स्थान पर स्वास्थ्य है, ऐसा माना जाता है। स्वास्थ्य और आर्थिक विकास को जोड़कर जब हम देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि कहीं ना कहीं जिस प्रकार बिना ऊर्जा के आर्थिक विकास संभव नहीं है, उसी प्रकार बिना स्वस्थ जनसंख्या, स्वस्थ वातावरण के भी आर्थिक विकास सही तरीके से संभव नहीं हो पाएगा। यही कारण है कि स्वास्थ्य की ओर चिंतित होते हुए, स्वास्थ्यगत दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए सरकार समय-समय पर लोगों के पोषण के लिए कई कार्यक्रम चलाती है। आपने देखा होगा कि कई कार्यक्रम जो है पोषण के लिए चलाए जाते हैं, टीकाकरण के लिए चलाए जाते हैं और बहुत सारी महामारियों से देश को मुक्त करने के लिए सरकार समय-समय पर बहुत सारे प्रयास करते रहती है। इन सब के बारे में आपने टीवी समाचार, न्यूज़ चैनल्स, समाचार पत्रों के माध्यम से काफ़ी कुछ जाना होगा। यहाँ हम देखेंगे कि और ऐसे कौन-कौन से कार्यक्रम हैं जो एक स्वस्थ जनसंख्या को बनाए रखने के लिए सरकार के द्वारा चलाए जाते हैं। इसी क्रम में भारत सरकार ने बच्चों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए मध्याह्न भोजन कार्यक्रम का भी आयोजन किया, क्योंकि उन्होंने ये समझा, ये जाना कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क होता है और बच्चों के मस्तिष्क का अगर विकास करना है, अगर उनमें शैक्षणिक उपलब्धियां अगर उनमें लानी है तो कहीं ना कहीं उनका स्वस्थ रहना, उनके शरीर का पोषित रहना, स्वस्थ रहना जरूरी है। और इन सभी ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए मध्याह्न भोजन के माध्यम से प्रतिदिन बच्चों को एक अच्छा पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराने का प्रयास किया गया। अब अगर हम बात करें कि कारण क्या है, क्यों ऐसा होता है कि स्वास्थ्य कमज़ोर हो जाता है, तो सबसे पहला कारण यहाँ पर हम देखते हैं कि एक तो भोजन की कम मात्रा। हमने पिछले अध्यायों में भी देखा है कि भारत के जो लोग हैं, आय का स्तर उनका बहुत, एक बड़ी जनसंख्या है जिसका आय का स्तर निम्न है। अपनी बहुत ज़रूरी आवश्यकताओं को, यानी कि कहा जाए तो अनिवार्य आवश्यकताओं को भी वो पूरा नहीं कर पाते। इससे एक प्रभाव ये पड़ता है कि जितना भोजन उनको मिलना चाहिए, जितनी कैलोरी उनको मिलनी चाहिए, वो उनको नहीं मिल पाती है और कहीं ना कहीं इसका सीधा-सीधा असर उनके स्वास्थ्य पर पड़ता है। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि ऊर्जा रहित भोजन। हालांकि लोग भोजन तो कर रहे हैं, लेकिन ऐसे भोजन कर रहे हैं जिनसे उनका पेट तो भर रहा है, आ, वो संतुष्ट तो हो रहे हैं, लेकिन शरीर को जितनी ऊर्जा की आवश्यकता है या जितना जिस प्रकार का कार्य वो कर रहे हैं, आ, उतनी ऊर्जा उनको नहीं मिल पा रही है। तीसरा एक महत्वपूर्ण कारण ये हो सकता है कि स्वच्छता का अभाव है। खाना बनाने या खाने या इस तरह के भोजन का प्रयोग करने से जहाँ पर स्वच्छता का अभाव हो, साफ सफाई नहीं हो, तो ये एक ऐसा महत्वपूर्ण कारण बनता है जिससे लोगों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। साथ ही एक कारण ये भी कहा जा सकता है कि लोगों की आय कम है। कम आय होने से वो अपनी अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, बच्चों की शिक्षा पर अधिक ध्यान देते हैं या चिकित्सा पर अधिक ध्यान देते हैं, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं भोजन की उनकी जो आवश्यकता है, उनकी जो ज़रूरतें हैं, वहाँ वो ध्यान नहीं दे पाते और इसका सीधा असर उनके स्वास्थ्य पर पड़ता है। साथ ही एक चीज़ यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि खान-पान की गलत आदतें, इन ये भी एक ऐसा कारण है जिसके कारण जो स्वास्थ्य है वो लोगों का लगातार गिरता जाता है। पौष्टिक चीज़ों की जगह जंक फूड का प्रयोग शहरी क्षेत्रों में हम देख रहे हैं कि लगातार बढ़ता जा रहा है। उसके बाद लोगों की गलत लाइफस्टाइल जो है, गलत समय पर सोना, गलत समय पर जागना, ये भी कहीं ना कहीं उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि मादक पदार्थों का सेवन जो है वो लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। लोगों ने एक फैशन के रूप में इसको अपना लिया है जो कि बहुत गलत है। तो ये ऐसे बहुत से कारण हैं जिनके कारण लोगों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब अगर हम बात करें स्वस्थ ना रहने पर लोगों पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसके प्रभाव की, तो एक तो हम देखते हैं कि अस्वस्थता के कारण बच्चे जो हैं वो कुपोषण का शिकार हो रहे हैं। कम उम्र में ही कुपोषण का शिकार हो जाना कहीं ना कहीं उनके आने वाले समय में उनके विकास को, चाहे वो शारीरिक विकास हो या मानसिक विकास, उसको पूरी तरीके से बाधित कर दे रहा है।
दूसरा एक प्रभाव हम देख रहे हैं कि स्वस्थ ना रहने और अस्वस्थता के कारण बहुत सारी गंभीर बीमारियां उनको घेर लेती है और यही एक प्रभाव ऐसा है जो मृत्यु दर में वृद्धि का कारण बनता जा रहा है। साथ ही एक प्रभाव ये भी देखने को मिलता है कि उनका जो जीवन स्तर है वो निम्न होता जा रहा है। इसका सीधा-सीधा संबंध हम बेरोजगारी से जोड़ते हैं। जब व्यक्ति स्वस्थ नहीं होता है शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से, तो किसी भी काम को वो अपने रोजगार को वो मन लगाकर नहीं कर पाता है। इससे एक तो बेरोजगारी की समस्या जन्म लेती है और क्योंकि वो बेरोजगार रहते हैं इसलिए उनका जो जीवन स्तर होता है, उनका जो जीवन यापन होता है, उसका स्तर लगातार गिरता जाता है। तो ये कुछ ऐसे प्रतिकूल प्रभाव थे। अब अगर हम बात करें कि कैसे इस समस्या से निपटा जाए, तो सबसे पहला तो हम कर सकते हैं कि आवश्यकता अनुसार हमको भोजन करना चाहिए। जितनी ज़रूरत है शरीर को, जितनी कैलोरी की, जितनी ऊर्जा की ज़रूरत है, अब प्रयास करना चाहिए कि कम से कम उतना भोजन हम अवश्य करें। दूसरा एक काम हम ये कर सकते हैं कि ऊर्जा युक्त और पोषक भोजन का हम प्रयोग करें। जिस भोजन का को हम प्रयोग कर रहे हैं, जो खाना हम खा रहे हैं, हमको कोशिश करना चाहिए कि वो ऊर्जा युक्त हो, उसमें उतनी कैलोरी हो जितनी ज़रूरत हमारे शरीर को है। तीसरा हम देखते हैं कि यहाँ पर स्वच्छता का हमको ध्यान में रखना है। जैसे कि हमने देखा कि कारण क्या है, स्वास्थ्य सही नहीं होने का एक महत्वपूर्ण कारण है अस्वच्छता। तो हम अपने जो हमारा खाना है, खाने बनाने की जो जगह है, उन सब चीज़ों को हमको ध्यान में रखना चाहिए कि वो साफ सुथरी हो। साथ में एक बात ये भी देखने को मिलती है कि जो बुरी आदतें हैं, जैसे हमने बात कही, कही कि पोषित आहार लेने की जगह हम जंक फूड का प्रयोग करते हैं, गलत समय पर हम भोजन करते हैं, तो इन सब आदतों में हमको सुधार लाना है। और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो है वो ये है कि मादक पदार्थ, मादक द्रव्य का प्रयोग जो हमारे शरीर को लगातार खोखला करता जा रहा है, चाहे हम तंबाकू का प्रयोग करें, धूम्रपान करें, मादक पदार्थों का, शराब आदि का सेवन करें, ये धीरे धीरे ये आदतें ऐसी होती हैं जो हमारे शरीर को अंदर ही अंदर खोखला करती जाती हैं। तो ये ना केवल उस व्यक्ति को प्रभावित करती हैं जो व्यक्ति इनका सेवन करता है, बल्कि इसका कुप्रभाव उनके पूरे के पूरे परिवार पर भी पड़ता है। तो यहाँ पर ज़रूरत है कि ये जो बुरी आदतें हैं उनको किसी भी तरह से नियंत्रित किया जाए या समाप्त की जाए। अब अगर हम भारत की स्थिति को ध्यान में रखते हुए स्वास्थ्य के विषय में बात करें तो हम देखते हैं कि किसी भी देश के स्वास्थ्यगत स्थिति को अगर हम आंकना चाहें, उनका आकलन करना चाहें, तो सबसे पहले वहाँ पर हम जो चिकित्सा सुविधाएं हैं उनके बारे में देखते हैं, जन्म दर जो है उसके बारे में, मृत्यु दर के बारे में, स्वास्थ्यगत सेवाएं जो उपलब्ध कराई जा रही हैं उनका हम अध्ययन करते हैं। तो लगभग भारत की स्थिति को ध्यान में रखते हुए अगर हम इन सभी सुविधाओं का या इन सभी तथ्यों का जब हम अध्ययन करते हैं तो जो आंकड़े हमको निकल कर आते हैं हमारे सामने, उस पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि लगभग इक्यावन वर्ष में जो एक नियोजित विकास करने का प्रयास किया गया है, उसके बाद भी स्वास्थ्यगत समस्याएं किस प्रकार बनी हुई हैं और स्वास्थ्यगत सुविधाओं का किस प्रकार विस्तार हुआ है, इस पर हम आंकड़ों के आधार पर एक नज़र डालें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सन उन्नीस सौ इक्यावन से पंचानवे के बीच जो प्रत्याशित आयु थी वो बढ़कर लगभग बासठ वर्ष हो गई। दूसरी एक बात देखने को मिली कि जन्म दर प्रति 40 से घटकर बीस दशमलव दो दो हो गई। तीसरा एक आंकड़ा हमको ये भी देखने को मिला कि मृत्यु दर 28 से घटकर लगभग सात दशमलव चार प्रतिशत ही रह गई। ये बहुत अच्छी बात है, देखा जाए तो आ, ये सीधे-सीधे दर्शाता है कि देश में स्वास्थ्यगत सुविधाओं का बहुत अच्छा विकास और विस्तार देखा जा रहा है। एक आंकड़ा ये भी देखने को मिलता है कि चेचक, प्लेग, हैजा, मलेरिया जैसी जो घातक बीमारियां थी, जिनके संक्रमण से, जिनका जब संक्रमण होता था पहले तो पूरे के पूरे गांव की एक बहुत बड़ी आबादी की मृत्यु हो जाती थी, नुकसान पहुंचता था। तो अब जबकि स्वास्थ्यगत सुविधाओं का काफ़ी अच्छा विकास हुआ है तो इन जो बड़ी-बड़ी बीमारियां हैं इनसे पूरी तरीके से मुक्ति मिली है और इन बीमारियों से होने वाले मृत्यु का जो प्रतिशत है वो काफ़ी हद तक कम किया जा सका है। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात यह भी देखने को मिलती है कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों का पर्याप्त विकास हुआ है। आप अपने गांव, अपने शहर के आसपास भी देखते होंगे कि बहुत से प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और आंगनबाड़ी केंद्र खोले गए हैं, जहां पर समय-समय पर बच्चों का टीकाकरण, उनके लिए नाप तौल अभियान और उनके पोषण के लिए पर्याप्त व्यवस्था की जा रही है। बात चाहे बच्चों के स्वास्थ्य की हो, चाहे महिलाओं के स्वास्थ्य की हो, सरकार ने पोषण के क्षेत्र में बहुत अधिक ध्यान देते हुए इन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों का और आंगनबाड़ी केंद्रों के पर्याप्त विकास का प्रयास किया है। साथ ही अगर हम बात करें एक महत्वपूर्ण बीमारी की जिसे हम एड्स के नाम से जानते हैं, उस पर भी काफ़ी हद तक नियंत्रण पाया जा चुका है और एड्स को नियंत्रित करने के लिए एक व्यापक कार्यक्रम चलाया गया जिसे तीन स्तर में बांटा गया। एक तो निगरानी रखना, दूसरा लोगों को शिक्षित करना या सूचना देना और तीसरा खून दान करते समय इसके, इसकी जांच करना। आप देखते होंगे कि जब भी आप किसी को ब्लड डोनेट करते हैं तो पहले जांच की जाती है, क्योंकि ये खून से फैलने वाला एक संक्रमित रोग है, ब्लड से ये संक्रमण फैलता है दूसरे मनुष्य तक, तो पहले से ही उसकी जानकारी प्राप्त कर ली जाए, जांच लिया जाए, इसके लिए व्यापक प्रयास सरकार के द्वारा लगातार किए जा रहे हैं।
वैसे ही यहाँ बात करें कि कुपोषण जनित जो रोग हैं उनको किस प्रकार दूर दूर किया जाए तो पोषण युक्त आहार प्रदान करने के संबंध में सरकार ने व्यापक प्रयास किए हैं। और इसी क्रम में आयोडीन से होने वाले रोग जो कि काफ़ी हद तक गाँव के साथ साथ शहर के लोगों को भी प्रभावित कर रहे थे, उनको रोकने के लिए ये प्रयास किया गया कि आयोडीन युक्त नमक उपलब्ध कराया जाए सभी को और भोजन में आयोडीन की क्या उपयोगिता है, इससे लोगों को परिचित कराया जाए। ठीक इसी तरह कुष्ठ रोग के उन्मूलन के लिए भी पर्याप्त प्रयास किए गए। कुष्ठ रोग उन्मूलन के लिए बहुत सारी योजनाएँ बनाई गई और अब देखा गया कि काफ़ी हद तक हम भारत को कुष्ठ रोग से मुक्त कर पाए हैं या काफ़ी हद तक नियंत्रित कर पाए हैं। इसी प्रकार हम देख रहे हैं कि न केवल एलोपैथिक चिकित्सा में बल्कि होम्योपैथिक चिकित्सा और आयुर्वेदिक चिकित्सा में भी स्वास्थ्य की स्तर को, स्वास्थ्य के स्तर को बनाए रखने की बहुत सारी संभावनाएँ हैं और इन्हीं को दृष्टिगत रखते हुए सरकार लगातार होम्योपैथिक चिकित्सा और आयुर्वेदिक चिकित्सा के साथ साथ योग की महत्ता से भी लोगों को अवगत कराने का प्रयास कर रही है। इसी प्रकार हम ये भी देख रहे हैं कि संक्रामक रोगों से देश को मुक्त करने के लिए बहुत सी पायलट योजनाएँ भी चलाई जाती रही, जिससे संक्रामक रोगों से आसानी से मुक्ति पाई जा सके। तो समय समय पर यानी स्वतंत्रता से लेकर अभी तक स्वास्थ्य के प्रति सरकार लगातार जागरूक रही। काफी हद तक बहुत सारी बीमारियां बीमारियों को समाप्त भी किया जा चुका है और बहुत सी बीमारियों पर नियंत्रण भी पाया जा सका है। अब अगर हम बात करें कि भारत में निम्न स्वास्थ्य स्तर के क्या कारण है, भारत को के परिप्रेक्ष्य में भारत की स्थिति को दृष्टिगत रखते हुए अगर हम एक नज़र डालें कि स्वास्थ्यगत समस्याओं के क्या कारण है, तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि महिलाओं का जो स्वास्थ्य का स्तर है वो लगातार गिरता जाता है। इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि बार-बार गर्भवती होने के कारण जो उनके शरीर में खून की कमी हो जाती है और बहुत से रोग ऐसे होते हैं जो खून की कमी के कारण होते हैं और ये एक ऐसा कारण बनता है जिससे महिलाओं का स्वास्थ्य लगातार गिरता जाता है। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण जो बनता है अस्वस्थ होने का वो है स्वच्छ पेयजल का अभाव। चाहे हम गांव की बात करें या शहरों की बात करें, स्वच्छ पेयजल का अभाव अभी भी बना हुआ है। पानी जो है उसमें बहुत सारे ऐसे जीवाणु होते हैं जो हमारे शरीर के अंदर जाकर उसको नुकसान पहुंचाते हैं और बहुत सारी बीमारियों को जन्म देते हैं। तो पेयजल जो है स्वच्छ पेयजल की जो समस्या है वो भी अस्वस्थता का कारण बनती जा रही है। तीसरा एक कारण हम यहाँ पर ये देखते हैं कि निर्धनता है, गरीबी है, बेरोजगारी है, अशिक्षा है, अज्ञानता है। ये सारी चीजें ऐसी है जो कहीं ना कहीं लोगों को एक स्वस्थ वातावरण दे पाने में बाधा उत्पन्न कर रही हैं और ये कारण बनती है लोगों के स्वास्थ्यगत समस्याओं के।
इसी प्रकार हम देखते हैं कि आवास की जो स्थिति है, उनके रहने का जो वातावरण है वो सही नहीं है। जनसंख्या का घनत्व इतना अधिक है कि एक छोटे से क्षेत्र में, छोटी सी जगह में बहुत सारे लोग एक साथ रह रहे हैं। ना तो उनको शुद्ध ऑक्सीजन, सही वायु उनको मिल पा रही है, ना उनके जल निकासी की बहुत अच्छी व्यवस्था है, ना उनके शौच की बहुत अच्छी व्यवस्था हो पा रही है। तो आवास की जो दशाएं हैं वो कहीं ना कहीं उनके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक सिद्ध हो रही हैं। वैसा ही एक कारण हमको देखने को मिलता है चिकित्सा सुविधाओं का अभाव। हालांकि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और बड़े जो चिकित्सालय हैं उनकी स्थापना लगातार हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये भी देख रहे हैं कि जनसंख्या जो है देश की वो बहुत स्पीड में बढ़ रही है। तो जितनी चिकित्सा सुविधाओं का विस्तार विकास किया जा रहा है उस अनुपात में जनसंख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ रही है और यही कारण है कि लोगों को पर्याप्त चिकित्सा सुविधा नहीं मिल पा रही है, जो कि उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रही है। वैसे ही एक महत्वपूर्ण कारण हमको ये भी देखने को मिलता है कि कार्य करने की जो दशाएं हैं, एक श्रमिक जब किसी उद्योग में कार्य करता है, इस उत्पादन के कार्य में जब वो लगता है तो उसकी जो दशाएं होती है कार्य करने के आसपास का जो वातावरण होता है कहीं ना कहीं वो प्रदूषित होता है, स्वच्छता का अभाव होता है, शुद्ध जलवायु का अभाव वहाँ पर होता है और साथ ही साथ कार्य करने के जो घंटे होते हैं वो भी निर्धारित नहीं होते हैं या उनके शरीर की जो क्षमता होती है उससे कहीं अधिक देर तक वो काम करता है। तो ये सारी ऐसी समस्याएं हैं जो कहीं ना कहीं उसके शरीर पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रही हैं। साथ ही हम देखते हैं कि साथ ही एक सबसे बड़ी जो समस्या है वो है मिलावट की। हम चाहे आज सब्जी का प्रयोग करें, फलों का प्रयोग करें, खाद्यान्न का प्रयोग करें, सभी चीज में हम देखते हैं कि कोई ना कोई मिलावट जरूर रहती है। अक्सर हम न्यूज़पेपर में, टीवी चैनल्स में देखते हैं कि हम जिन रिफाइंड तेल का प्रयोग हम करते हैं, अनाज का हम प्रयोग करते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा रासायनिक उर्वरक होते हैं। सब्जियों का हम प्रयोग करते हैं तो उनको बहुत जल्दी ग्रोथ उनमें हो, बहुत जल्दी बड़ा करने के लिए उनमें हम खतरनाक केमिकल्स का प्रयोग करते हैं। फलों में, सब्जियों में कीटनाशक के छिड़काव के कारण वो जहरीली हो जाती हैं। तो ये जो मिलावट वाली बात है खाद्य पदार्थों में, कहीं ना कहीं न केवल स्वास्थ्यगत दृष्टिकोण से हानिकारक है बल्कि जीवन के लिए घातक भी सिद्ध हो रही है। अगला जो हम इसका कारण है वो देख सकते हैं कि मादक पदार्थों का सेवन, जैसे कि हमने पहले भी देखा कि मादक पदार्थों का जो सेवन है वो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा खतरनाक है। न केवल उस व्यक्ति के लिए जो उन मादक पदार्थों का सेवन कर रहा है, बल्कि वो अपने आसपास के वातावरण के लिए भी वो हानिकारक सिद्ध हो रही है जहां पर मादक पदार्थों का सेवन किया जा रहा है। वैसे ही एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर ये आती है, महत्वपूर्ण कारण ये आता है, लोगों में अशिक्षा है, अज्ञानता है, वो अपने स्वास्थ्य के प्रति स्वयं भी जागरूक नहीं है। शायद उनको अपने स्वास्थ्य की कीमत भी नहीं पता है कि स्वास्थ्य जो है वो कितना बहुमूल्य है।
तो इन स्वास्थ्यगत समस्याओं को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने समय-समय पर बहुत से कार्यक्रम चलाए। आइए देखते हैं कि भारत सरकार के द्वारा स्वास्थ्य रक्षा के लिए कौन-कौन से उपाय किए गए। तो सबसे पहले हम जानते हैं संक्रामक रोगों के उन्मूलन की। संक्रामक रोगों के उन्मूलन के लिए लगातार सतत प्रयास किए जाते रहे और इस दिशा में सबसे पहले राष्ट्रीय चेचक उन्मूलन कार्यक्रम प्रारंभ किया गया, राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम प्रारंभ किया गया, राष्ट्रीय कुष्ठ रोग नियंत्रण कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। साथ ही साथ टीबी, फाइलेरिया और यौन रोगों के संख्या को देखते हुए उनके उन्मूलन के लिए, उनके नियंत्रण के लिए बहुत सारे कार्य किए गए। ये जो योजनाएं चलाई गई इनका बहुत अच्छा असर देखने को मिला। बहुत सी बीमारियों को लगभग समाप्त भी किया जा चुका और बहुत सी बीमारियों पर काफी हद तक नियंत्रण पाया जा सका। दूसरा, हमने देखा कि अस्पताल और चिकित्सा केंद्रों का विकास किया गया। चाहे हम केंद्र सरकार की बात करें पूरे राष्ट्रीय स्तर पर, या हम बात करें राज्य सरकारों की, तो सभी राज्य सरकारों ने अपने राज्य के स्वास्थ्यगत सुविधाओं का काफ़ी विकास किया है और यही कारण है कि लोगों को पहले से अब बहुत अधिक मात्रा में स्वास्थ्यगत सुविधाएं प्राप्त हो रही हैं। और इसके साथ साथ न केवल सरकार बल्कि निजी संस्थाएं और स्वयंसेवी संस्थाएं भी चिकित्सा के क्षेत्र में कदम रख चुकी हैं और काफ़ी हद तक वो स्वास्थ्यगत सुविधाओं के विकास के लिए लगातार प्रयास कर रही हैं। इसी क्रम में गांव में भी गांव के लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए गांव में प्राथमिक केंद्रों की स्थापना की गई और अगर हम इनके आंकड़ों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि अब तक लगभग 13,900 उप स्वास्थ्य केंद्र, साथ में 22,500 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, 2630 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सरकार के द्वारा स्थापित किए जा चुके हैं। और इसके साथ साथ ये प्रयास किया गया कि लगभग 30,000 या उससे अधिक की जनसंख्या वाले जो गांव है वहां पर उस हर क्षेत्र में लगभग एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जरूर स्थापित किया जाए। अब अगर हम सुझाव की बात करें, यानी कि भारत में स्वास्थ्य की क्या समस्याएं हैं, हमने देखा कारण क्या-क्या है, सरकार के द्वारा उपाय कौन-कौन से किए गए। अगर हम इस सबको दृष्टिगत रखते हुए सुझाव की अगर हम बात करें तो सबसे पहला सुझाव हमारा ये होगा कि जन स्वास्थ्य सेवाओं और सुविधाओं का विस्तार किया जाए, विकास किया जाए। दूसरी बात ये होगी कि चिकित्सा विज्ञान का विकास किया जाए। हालांकि हम देख रहे हैं कि लगातार स्वास्थ्य के क्षेत्र में, जो चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में जो नई-नई तकनीकें हैं उनका विकास विस्तार किया जा रहा है, लेकिन इनको और अधिक विकसित करने की ज़रूरत है। तीसरा एक सुझाव ये दिया जा सकता है कि निर्धनता उन्मूलन के लिए भी कुछ कार्य किया जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं स्वास्थ्य का सीधा-सीधा संबंध गरीबी से है, बेरोजगारी से है। तो इस समस्या को हल करने के लिए भी व्यापक प्रयास सरकार के द्वारा किए जाएं।
एक सुझाव ये भी दिया जा सकता है कि पौष्टिक खाद्यान्नों का वितरण किया जाए, उत्पादन किया जाए, यानी कि जिन वस्तुओं का, फलों का, खाद्यान्नों का, सब्जियों का उत्पादन किया जा रहा है, उनमें प्रयास किया जाए कि वो पौष्टिक हो, उसमें गलत केमिकल, गलत जो हानिकारक कीटनाशक है, इन सबसे उनको बचाया जा सके। एक अन्य सुझाव ये भी दिया जा सकता है कि मादक पदार्थों पर किसी भी तरह से नियंत्रण लगाया जाए या रोक लगाई जाए, रोक लोगों को जागरूक किया जाए, उनको ये समझाया जाए कि किस तरह से मादक पदार्थ उनके स्वास्थ्य के लिए, उनके परिवार के लिए हानिकारक है। एक महत्वपूर्ण सुझाव ये भी दिया जा सकता है कि स्वास्थ्य को बच्चों के पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए ताकि वो समझ पाए कि स्वास्थ्य कितनी महत्वपूर्ण चीज़ है और कितना ज़रूरी है उनका स्वस्थ रहना। साथ ही साथ एक कार्य ये भी किया जा सकता है कि महिलाओं के स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाए, क्योंकि हमने प्रारंभ से ही देखा कि महिलाओं का जो स्वास्थ्य है वो पुरुषों की अपेक्षा अधिक खराब रहता है। इसके बहुत सारे कारण हैं, ये भी हमने देखा। तो महिलाओं का स्वास्थ्य किस प्रकार सही रखा जाए, इस पर कुछ कार्य किया जाना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि एक स्वस्थ वातावरण का निर्माण किया जाना चाहिए, चाहे वो आर्थिक दृष्टिकोण से हो, सामाजिक दृष्टिकोण से हो, लोगों के आर्थिक या मानसिक विकास के लिए ज़रूरी हो। ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि एक स्वस्थ वातावरण को बनाए रखने का प्रयास लगातार किया जाना चाहिए। तो इस पूरे अध्याय में देखा कि किस प्रकार जो आधारिक संरचनाएं हैं वो देश के आर्थिक विकास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होती हैं और इन्हीं के अंतर्गत हमने जाना कि ऊर्जा का आर्थिक विकास से किस प्रकार सीधा-सीधा संबंध है। बिना ऊर्जा के आर्थिक विकास संभव नहीं है और बिल्कुल ऊर्जा की तरह ही स्वास्थ्य भी एक महत्वपूर्ण साधन है जो कि आर्थिक विकास में सहायक होता है। तो ऊर्जा और स्वास्थ्य दोनों तत्व जो हैं वो अपने आप में इस तरह से महत्वपूर्ण साधन है जिनका सीधा-सीधा संबंध किसी भी देश के आर्थिक विकास से होता है और इनके अभाव में किसी भी देश के आर्थिक विकास की कल्पना कर पाना असंभव है।